Hello friends, welcome to Kajal's Kitchen. आज हम बनाएंगे Navratri स्पेशल व्रत के लिए लंच या डिनर की थाली। सारी रेसिपी झटपट से बन जाती है और एकदम टेस्टी बनती है। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हमने वन के जी आलू लिए हैं, तो इसके तीन आलू हमें छिलके निकाल कर ले लिए हैं। और यहाँ हम हाफ बाउल जितना लेना है हमको मूंगफली, इसको हम ग्राइंडिंग जार में बिल्कुल इस तरह से दरदरा सा क्रश कर लेंगे। एक बाउल लेंगे, इसमें हम ट्रांसपेरेंट कर देंगे। बिल्कुल इस तरह से हमें ट्रांसपेरेंट करना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, अब हम बनाएंगे masala bhakhri. तो यहाँ हमने जो तीन आलू लिए थे उसको हम इस तरह से क्रश कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि परफेक्टली हमें इसको कद्दूकस कर लेना है। तो यहाँ हमारे तीनों आलू अच्छे से क्रश हो चुके हैं। तो यहाँ हम तीन से चार चम्मच जितना जो हमने मूंगफली क्रश की थी वो डालेंगे। वन टेबलस्पून डालेंगे मरी का पाउडर, वन चौथाई डालेंगे हम हींग, वन चौथाई काला नमक, हाफ टेबलस्पून डालेंगे हल्दी पाउडर, वन बड़ी ग्रीन चिली ली है चॉप की हुई और थोड़े से हरे धनिए, वन चौथाई ली है हमने धनिया पाउडर और डालेंगे इसके अंदर हाफ टेबलस्पून जितना जीरा और टेस्ट अकॉर्डिंग सॉल्ट डालना है और परफेक्टली हमें इसको मिक्स मिक्स कर देना है बिल्कुल इस तरह से। यहाँ मैंने आलू को बॉईल किया था तब थोड़ा सा सॉल्ट डाला था, इसीलिए आप आपके हिसाब से नमक डाल सकते हैं। तो यहाँ हमने वन बाउल जितना लिया है, जो फास्ट में आटा खाते हैं वो लेना है, राजगिरा का आटा लेना है। और डालेंगे छोटी बाउल हमने डाला है ऑयल, करीब ये तीन से चार बड़ी चम्मच जितना ऑयल है। और यहाँ एक बात ध्यान रखना है कि आपको इसमें पानी ऐड नहीं करना है। बिल्कुल इस तरह से परफेक्टली हमारा आटा बन जाएगा। इस मेजरमेंट से आप बनाएंगे तो पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ हम इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। बाकी के आलू यहाँ हमने ले लिए हैं, इसको हम मसाला आलू बना लेंगे। तो यहाँ एक बड़ी चम्मच ऑयल लिया है, इसके अंदर हमने वन टेबलस्पून जीरा और थोड़ा करी पत्ता डाला है। इसको हल्का सा गर्म कर देंगे।
हल्का सा गर्म होते ही इसके अंदर हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून जितना हींग। हींग से हमें आलू को पचाने में आसानी रहेगी। वन टेबल स्पून लिया है हमने ग्रीन चिली और जिंजर का पेस्ट लेना है। और इसी स्टेज पर हम डाल देंगे सारे आलू और इसको परफेक्टली मिक्स कर देंगे। बिल्कुल इस तरह से सारे मिक्स हो जाए। इसके बाद हमने जो मूंगफली क्रश की थी वो डालना है। तो यहाँ हम तीन से चार चम्मच जितना हम मूंगफली क्रश की थी वो डालेंगे। इसके ऊपर हम डालेंगे वन टेबलस्पून जितना जीरा पाउडर, हाफ टेबलस्पून काला नमक, वन चौथाई मरी का पाउडर और टेस्ट अकॉर्डिंग सोल्ट डाला है। यहाँ हमने काला नमक डाला है, इसलिए आप थोड़ा सा कम ही सोल्ट डालना। परफेक्टली मिक्स होने के बाद हम इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए डाल देंगे थोड़े से हरा धनिया। तो बिल्कुल इस तरह से हमें मिक्स कर देना है। तो यहाँ हमारा मसाला आलू बनकर तैयार है। इसको हम एक सर्विंग प्लेट में सर्व कर देंगे। तो बने हैं ना एकदम मसालेदार हमारे आलू। इसे आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छे और टेस्टी लगते हैं। यहाँ आप लेमन भी डाल सकते हैं। एकदम बढ़िया सा आलू हमारा बनकर तैयार है। तो चलिए हम बनाते हैं मुरैया की खीर। तो यहाँ हमने हाफ बाउल जितना मुरैया लेना है, दरदरा सा मुरैया आता है वो लेना है, मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। तो इसे हम परफेक्टली वॉश कर लेंगे एक बार के लिए। और इसके अंदर वॉश करने के बाद इसके अंदर डालेंगे वन एंड हाफ कप जितना पानी, जिनसे हमें नाप लिया है इससे हमें वन एंड हाफ पानी लेना है, जिससे हमारा मोरिया परफेक्टली बॉईल हो जाए और अच्छे से पक जाए। तो यहाँ हम कुकर में ही इसको तीन से चार विसल लगाकर पका लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि हमारा मोरिया एकदम बढ़िया से बॉईल होकर तैयार है। तो यहाँ हम एक बाउल लेंगे, इसके अंदर हम डालेंगे दो बड़ा ग्लास जितना मिल्क और डालेंगे जो हमारा मोरिया पककर तैयार है वो डाल देंगे और इसको हम ब्लेंडर से क्रश कर देंगे। बिल्कुल इस तरह से हल्का सा क्रश कर लेना है। तीन से चार इलायची और डालेंगे यहाँ एक छोटी कटोरी जितना शुगर और थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे। आपको जो पसंद है वो ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। यहाँ मैंने काजू और बादाम को अच्छे से क्रश करके डाल दिया है और यहाँ हम पाँच मिनट के लिए इसको परफेक्टली पकने देंगे। थोड़ा सा घट हमारा दूध हो जाए तब तक हमें पकाना है। तो परफेक्टली हमारी खीर बनकर तैयार है। तो यहाँ हमें दस मिनट हो चुके हैं। तो यहाँ।
हम भाखरी बनाएँगे। इसी इसी तरह से आप भाखरी बनाएँगे तो फास्ट में नहीं, आप स्नैक में भी बनाकर खाएँगे। तो यहाँ हम एक रोटी मेकर ले लेंगे और इसके ऊपर प्लास्टिक रख देंगे और थोड़ा सा आटा लेकर इसके ऊपर रख देंगे। प्लास्टिक के ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसके ऊपर हम प्लास्टिक रख देंगे। तो यहाँ हम रोटी मेकर से बिल्कुल इस तरह से राउंड शेप देकर इसको बेल लेंगे। परफेक्टली हमें इस तरह से बेलना है। तो यहाँ आपको आउटिंग फटी जा रही है। तो यहाँ हम एकदम परफेक्टली राउंड शेप देने के लिए एक बाउल ले लेंगे। तो एकदम पतली सी हमारी भाखरी बेल बेल कर तैयार है। तो यहाँ हमें एक बाउल से कट किया है और साइड का आटा हमने ले लिया है और इसको हम बिल्कुल इस तरह से हमें सारी भाखरी को बेलकर तैयार कर देना है। पहले हम सारी भाखरी को बेलकर तैयार कर देंगे। तो यहाँ हम एक नेक्स्ट आटा लेकर आपको दूसरी टाइप से बेलना दिखाऊंगी। यहाँ हम इस हाथों से इस, इसी तरह से बिल्कुल प्रेस कर कर हम ये भाखरी बनाएंगे। तो यहाँ हमें इस तरह से भी भाखरी बन जाती है बिल्कुल आसानी से, बिल्कुल परफेक्टली शेप देकर हमें भाखरी को अच्छे से राउंड शेप में दे देना है। तो यहाँ हमारी ये भाखरी भी बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कि ये भी बढ़िया से बनकर तैयार होती है, इसकी आउटिंग फटती नहीं है। तो ये आप चाहे वैसे आप बना सकते हैं। आप देख सकते हैं परफेक्टली इस तरह से भी आप बना सकते हैं। इसे भी हम एक प्लेट में निकाल देंगे और यहाँ जो बचा हुआ आटा है इससे हम पकोड़े बनाएंगे। इससे आटे से भी हम पकोड़े बना सकते हैं। आपको कम ऑयल में खाना है तो भाखरी और डीप फ्राई करके खाना है तो पकोड़े, और आप ऐसे बाउल से प्रेस करके भी भाखरी बना सकते हैं। बिल्कुल इस तरह से भी हमें परफेक्टली बन जाती है हमारी भाखरी। तो चलिए इसको हम अब रोस्ट करेंगे। तो यहाँ हमने एक रोटी मेकर लेना है, इसके ऊपर हल्का सा ऑयल लगाकर इसके ऊपर हम भाखरी रख देंगे। बिल्कुल इस तरह से हमें स्लो फ्लेम में ही सारी भाखरी को रोस्ट करना है। हल्का सा ऑयल के साथ हम आज की ये भाखरी मसाला भाखरी बनाएंगे। तो यहाँ एक मिनट के लिए हम स्लो फ्लेम में ही इसको रोस्ट करेंगे और इसको अब हम पलटा देंगे।
तो परफेक्टली हमें इसको स्लो फ्लेम में ही पकने देना है। बिल्कुल इस तरह से घुमाते जाना है और परफेक्टली रोस्ट कर देना है। बिल्कुल इस तरह से। तो बढ़िया से हमारी भाखरी रोस्ट हो चुकी है। यहाँ हम दूसरी भाखरी रोस्ट करने के लिए रख देंगे। हमारी दूसरी भाखरी रोस्ट हो जाए तब तक आप हमारी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। और आज की ये रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमारे लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली मेम्बर में या फ्रेंड सर्कल में शेयर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। तो यहाँ हम सारी भाखरी रोस्ट हो चुकी है तो यहाँ हम सारे पकौड़ों को फ्राई कर देंगे। तो यहाँ हमने ऑयल गरम होने के लिए रख दिया था, तो सारे पकौड़े इसके अंदर डाल देंगे और स्लो फ्लेम में ही इसको हमें फ्राई कर देना है। यहाँ आपको एक बात ध्यान रखनी है कि फास्ट फ्लेम नहीं करनी है। फास्ट फ्लेम करोगे तो हमारे पकोड़े बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे, इसलिए हम स्लो फ्लेम में ही इसको फ्राई करेंगे, जैसे कि हमारे परफेक्टली अंदर से और बाहर से बढ़िया से फ्राई हो जाए। तो बिल्कुल इस तरह से हमें इसको स्लो फ्लेम में ही फ्राई कर देना है। तो यहाँ हम पलटाते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। तो बिल्कुल इस तरह से हल्का ब्राउन कलर हो जाए और इसका कलर चेंज हो जाए तभी इसको बढ़िया से पलटा देना है और करीब हमें तीन से चार मिनट के लिए इसको फ्राई कर देना है, जिससे हमारा परफेक्टली पकोड़े फ्राई हो जाए। तो यहाँ आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपको भाखरी पसंद आई है कि पकोड़े, इसके दोनों का टेस्ट अलग हो जाएगा। फ्राई करेंगे तो भी अलग हो जाएगा और रोस्ट करेंगे तो भी इसका भाखरी का टेस्ट अलग हो जाएगा। एक ही बैटर में से हम बनाएंगे दो टाइप की रेसिपी। तो आपको कौन सी रेसिपी पसंद आई है वो आप ज़रूर बताना और ज़रूर ट्राई करना। ये बहुत टेस्टी बनते हैं, बाहर से क्रिस्पी अंदर से सॉफ्ट बनते हैं। तो यहाँ हमें सारे पकोड़े फ्राई हो चुके हैं, इसको हम एक प्लेट में निकाल देंगे। तो यहाँ हमारी थाली बनकर तैयार है Navratri स्पेशल। तो यहाँ हमने मसाला आलू ले लिया है और इसके अंदर हम डाल देंगे खीर, जो बढ़िया से फ्लेवर वाली, इलायची फ्लेवर वाली है, आपको बहुत पसंद आएगी, ये आप ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ हमें इसके खीर के ऊपर थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड किए हैं गार्निशिंग के लिए, और हमारे पकोड़े, हमारी भाखरी की बढ़िया से फ्लेवर वाली। और यहाँ हमें आलू का पापड़ ले लिया है। आपको इस आलू की रेसिपी देखनी है तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक शेयर कर देंगे। आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना।